ओम नमशिवाय शिरीशिर पुरान समपूरण शिर महापुरान चुप्ता खंड पहला अध्याय अन्मी कथा सुनके शोनथ जी कहन लगे हे सूद जी नारत जी ने शिर्जी रेव्यादा वर्णन सुनके ब्रह्मा जी तो फिर की पुछिया सूर जी ने किहा नारज जी ने ब्रह्मा जी तो पुछया के पिता मैं सारे संसार वीच कुम्दारी हाँ पर शिवजीदा ता तपेद ना जान सक्या फिर विश्णु जी दे कथन अनुसार मैं तू हड़ी सेवा विच महोच के थोड़ा जया शिवजी दा चरितर सुनेया का माननू चंगी तरा तीरज होसला प्रापत होया अते इस गाल्दा पूरा विश्वास हो गया कि शिवजी दा चरितर संसार ले बहुत ही खुशी देन वाला अते मंगल धायक है इसले हून मेरी इच्छा है कि तुसी मैंनू एदसो की जद शिवजी दा गिर्जानाल विया कारके के लाश परबते सुशोबित होये तद ओनाने पक्तानू सुख देन वाले केडे चरितर कीते अते हिमा अचलतो विदा होके केडे केडे काम कीते तुसी मैंनू तारक देंत दा अते कार्ट वीर्यदी उत्पत्ती अते त्रिपा सिर्दा प्रगट होना अते साब कथा सुनाओ क्योंकि तिन्ने लूकां विच तु हड़े तो बाद कोई शेर विद्वान नहीं है अते ना कोई शीवजी दे चरित्तर दे विशे विच जानन वाला है इस सुनके ब्रह्मा जी बहुत खुश होए अते शीवजी दे प्रेमा नंद विच भी बोर हो गए कुझ देर बाद ब्रह्मा जी ने किहा हे पुतर मैंनू विश्वास है कि तो हड़े दिल विच शीवजी वस्ते हन कुहान नू हुन शीवजी दे बाकी चरित्तरा नू सुनाओना है ब्रह्मा जी कहन लगे हे नारष जद शीवजी गिर जानू व्या के लियाए तत देवतामा दा मनोरत समझके उना ने तार्पा सुर्देव आंत दी इच्छा किती मैं विश्णू अते सब देवता उठ्विदा होके अपने करानू परत गए असी शीवजी दी किरपादा प्रोसा रख्या पर कोई गाल प्रगड ना होई इक दिन सब देवता मुनी आदी एक थाते इकठे होके सम्मत्ती कर्ण के कहन लगे बड़ी हरानी दा विशा है कि एनना समाबतीत हो गया पर अजे तक साड़ा कम सित नहीं होया फिर उना समने तेज अर्थां तगनी नु केहा कि तुस्सी चलाकी नाल शीवजी कोल जाके देखो कि ओकी कार रहे हन अगनी देवता एक हुकम पाके ओथो विदा हो गए कपोद्धा सरूपता अरंकार के शीवजी दे निवास थान ते पोंचे फिर मैं अते विश्णु भी सब देवतामानाल के लाश पर बत्ते गए जाद रसी लोकाने शीवजी नु वट दे रुख हे था ना देख्या ता गना नु कुछ्या की सदा शीवजी महाराज किते हन उस समय गनाने ए उत्तर दिता ओ ता बहुत समय तो कार दे अंदर गिर्जा दे कोल हन अजे तक बाहर नहीं आए ए सुनके विश्णु जी मैं अते देख्या आदी सदा शीवजी पवंदे दरवाजे ते गए अते उच्ची आवाज विच ओनानों कुकार या साड़ी पुकार सुनके ही शीवजी उसे वेले गिर्जानु छट के बाहर आए उस समय साड़ियां सब दियां अखा विच अत्रो आगे असी किहा हे सदा शे असी सब तोहाड़ी शरन विच आए हा उम्मीर है तुस्सी किर्पा कारके साड़े दुखनों दूर करोगे तोहाड़ी किर्पाना साड़ा काम सुधरदा है असी तोहाड़ी महिमा किठ्थे तक वर्नन करिए तोहाड़ी महिमा नारद, शारद, शेष, आदी, अते वेल कहके सागर अते सारे संसार दे स्वामी हो उस्ता वर्नन करन दी कोई लोड नहीं तुस्ती साधे वाल अपने देयाद्रिष्टी क्यों नहीं कर दे अर्सी साथ तोहादी शरण विच आए हां तुस्ती सिरफ साधे पाव पगतां दे उपकार ले सगुंस रूपतारन करते हो मैं अते विश्मुजी आदी इस तरह पूजाकार के शीवजी दे अग्ये सिर्चुका आगे खड़े होगे इती चोथे खांड दा पहला अध्याय समापत